हेलो दोस्तों, मैं उमंग पांडे स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने channel Pandey pets and gardening में। दोस्तों, हम प्लांट से रिलेटेड नई नई जानकारियां आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दें ताकि प्लांट से रिलेटेड नई नई जानकारियाँ आपको मिलती रहें। दोस्तों, अभी अप्रैल का महीना चल रहा है और इस महीने में हमें कौन कौन से प्लांट nursery से लेने चाहिए उसके बारे में ये वीडियो है। कुछ प्लांटों का सीज़न अभी है, कुछ प्लांटों का सीज़न अब चला गया, लेकिन उनको लेने में भी फ़ायदा होता है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से ऐसे प्लांट हैं। सबसे पहले ये hydenzia का flower है। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसमें तीन चार अलग अलग कलर आते हैं। ये इसके खिलने का टाइम है, तो इस समय आप इसको इसके कलर से ले सकते हैं। ये पिंक कलर है, इसमें ब्लू, वाइट, रेड बहुत सारे कलर आते हैं। तो hydenzia ख़रीदने का ये बहुत अच्छा टाइम है। और इसके बाद इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, फ्लावरिंग का सीज़न यही है, तो इसी समय आप इसे कलर से ले सकते हैं। और ये प्लांट पचास से डेढ़ सौ रुपये के बीच में मिल जाता है। और एक चीज़ और ध्यान रखें कि ये ठंडे इलाके का पौधा है, गर्म एरिया में ये पौधा सर्वाइव नहीं करता। तो अगर आपके एरिया में गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो आप इस प्लांट को ना लें। और जो प्राइस हम बता रहे हैं वो dehradun के हिसाब से है, आपके वहाँ प्राइस डिफरेंट हो सकते हैं। इस समय दोस्तों इंडोर प्लांट में peacelily का प्लांट लेने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इसी टाइम पे इसमें फ्लावरिंग होती है और ये बहुत अच्छा इंडोर प्लांट है। और वाइट कलर में इसमें पत्ती के आकार का फूल आता है और बहुत अच्छा ये एयर प्यूरीफायर भी है। तो अगर आपको इंडोर प्लांटों का शौक़ है तो आप peacelily को अपने घर में ऐड कर सकते हैं। ये भी सौ से ढाई सौ रुपये के बीच मिल जाता है और एक ही प्लांट से ये बहुत सारे मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो आप एक बार peacelily का प्लांट ले लें, उसके बाद आप इससे घर में ही मल्टीप्लाई कर सकते हैं। एक aglaonema का प्लांट है, ये भी एक इंडोर प्लांट है और ये बहुत सारे अलग अलग कलर की पत्तियों में ये प्लांट आता है। ये प्लांट थोड़ा महंगा है, दो सौ से तीन सौ रुपये के बीच में इसकी ये वाली वैरायटी आती है। और इसमें एक और वैरायटी आती है ये वाली, ये जो डार्क रेड कलर की है। ये प्लांट हमारे वहाँ महंगा मिलता है, चार सौ रुपये के अराउंड ये प्लांट मिलता है। तो aglaonema लेने का भी ये काफ़ी अच्छा टाइम है। इस समय आप nursery से इसे परचेज़ कर सकते हैं। और ये इसकी ग्रोथ का भी टाइम है, तो अगर आप इस समय से लाएंगे तो ये ग्रोथ भी अच्छे से करेगा।
seasonalflowers में दोस्तों zinnia के प्लांट अभी आपको nursery से मिल जाएंगे। पच्चीस रुपये और बीस रुपये में ये प्लांट मिलते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे सीजनल प्लांट हैं। हमने एक वीडियो भी बनाया था टॉप टेन सीजनल प्लांट का, तो उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। उस हिसाब से आप गर्मियों के सीजनल प्लांट ले सकते हैं। zinnia उन सब में सबसे अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है और बहुत सारे अलग अलग कलरों में ये आता है और सितंबर अक्टूबर तक इसमें फ्लावरिंग होती है, तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और seasonalvegetable की पौध भी आपको अभी nursery से मिल जाएगी। लौकी की, खीरे की बेल, मिर्च की पौध, बैंगन की, भिंडी की, लगभग सभी जो गर्मियों की जो सब्जियां होती हैं उनकी पौधे भी आपको nursery में मिल जाएंगी। आठ रुपये से दस रुपये की ये पौध मिलती हैं। तो अगर आप इन्हें अभी गार्डन में लगा देंगे तो पूरे सीज़न में आपको ये सब्जियां देते रहेंगे। टेरेस गार्डन के लिए भी और पॉट गार्डन के लिए भी ये काफ़ी अच्छी चॉइस है। तो वेजिटेबल की पौध भी आप इस समय ऐड कर सकते हैं। ornamentalplant में दोस्तों क्रोटन के प्लांट इस समय सबसे अच्छा टाइम इनको होता है लेने का। पूरे विंटर में इनकी पत्तियां गिर जाती हैं और इस टाइम पे इनकी पत्तियां आती हैं, तो इस समय आप इनके अलग अलग कलर ले सकते हैं। बहुत सारे वेरिएशन में क्रोटन के प्लांट आते हैं। ये दूसरा वेरिएशन है इसमें, ये थोड़ा महंगा आता है। नॉर्मली पचास से डेढ़ सौ रुपये के बीच में क्रोटन के प्लांट मिल जाते हैं, तो आप इनको ज़रूर ऐड करें। फ्लावरिंग बल्ब में दोस्तों लिलियम का प्लांट, ये इसकी फ्लावरिंग लास्ट है, इसके बाद इसमें फ्लावरिंग नहीं होती। लेकिन अभी इसको लेने में फ़ायदा तब है अगर आप इसके बल्ब को सेव कर सकते हैं, तो अगले सीज़न में आपके काम आ जाएगा। सितंबर अक्टूबर में जब इसके बल्ब मिलते हैं तो उस टाइम हमें फ्लावरिंग का पता नहीं होता है, पर अभी हम इसका flower देख के इस प्लांट को ले सकते हैं। अभी ये सस्ते में भी मिल जाता है क्योंकि अब इसका सीज़न नहीं है, और इसके बल्ब को आप स्टोर कर लेंगे तो अलग अलग कलर के बल्ब आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे। तो इस समय आप इसको सस्ते में ले सकते हैं। और एमरिस लिली के बल्ब भी इस टाइम पे मिलते हैं। इस टाइम इसकी फ्लावरिंग का टाइम है, तो इसमें सिंगल पेटल, डबल पेटल और अलग अलग कलर, रेड और वाइट कलर इसमें आते हैं, तो वो आप प्लांट को देख के ले सकते हैं। एमरिस लिली भी काफ़ी अच्छा फ्लावरिंग बल्ब है, लो मेंटेनेंस प्लांट है। एक बार आप इसे लगा लीजिए, उसके बाद ये मल्टीप्लाई होते रहते हैं और एक ही प्लांट से बहुत सारे प्लांट बन जाते हैं। पचास से सौ रुपये का ये प्लांट इस समय nursery में मिल रहा है। दोस्तों succulent ग्रो करने का भी ये सबसे अच्छा टाइम है। मार्च अप्रैल में सबसे अच्छी ग्रोथ लेते हैं और succulent में भी बहुत सारी वैरायटियाँ आती हैं और वैरायटियों के हिसाब से अलग अलग इनके प्राइस भी होते हैं। नॉर्मली succulent हमारे वहाँ पचास रुपये से और ढाई सौ रुपये के बीच में सारे मिल जाते हैं। ये जेट प्लांट है, ये भी काफ़ी अच्छा succulent है और succulent भी इजीली ग्रो कर जाते हैं। ये क्रेसुला है, ये काफ़ी लकी प्लांट माना जाता है, इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। फ्लावरिंग प्लांटों में दोस्तों कलेंचो इस समय आपको सस्ते रेट में मिल जाएगा, क्योंकि अब इसका भी सीज़न ख़त्म हो रहा है, तो अब ये प्लांट आपको सस्ते में मिल जाएगा। नॉर्मली ये हाइब्रिड वाले जो कलेंचो होते हैं दो सौ से ढाई सौ रुपये के होते हैं, पर अभी ये आपको सौ एक सौ बीस रुपये का मिल जाएगा। और आपको बरसात में से पानी से बचाना होता है। बाकी ये permanentplant है, अगले सीज़न में फिर से फ्लावरिंग शुरू कर देता है। ये भी बहुत सारे अलग अलग कलरों में आता है और इजीली प्रोपेगेट भी हो जाते हैं। तो कलेंचो को भी आप अपने गार्डन में इस टाइम पे ऐड कर सकते हैं। और ये बिगोनिया का प्लांट है, ये भी दोस्तों इस समय आपको आराम से मिल जाएगा। इस टाइम पे इसमें फ्लावरिंग होती है तो इस समय आपको ये कलर वाइज मिल जाएंगे। इसमें भी तीन चार कलर आते हैं। तो नॉर्मली अगर आप इनको लेंगे तो उस टाइम फ्लावरिंग नहीं रहती है तो आप कलर से इसको ले नहीं पाएंगे, पर ये टाइम इसकी फ्लावरिंग का है तो इस टाइम पे आपको विद कलर अवेलेबल हो जाएंगे। ये पॉट में लगे हुए हैं तो ये थोड़ा महंगे हैं, लेकिन आप इसको पन्नी में लगे हुए प्लांटों को पचास से अस्सी रुपये तक में ले सकते हैं। bougainvillea भी इस समय सबसे बेस्ट चॉइस है दोस्तों लेने के लिए। इस समय इसमें फ्लावरिंग होती है तो आप अलग अलग कलर के bougainvillea ले सकते हैं। ये येलो कलर का है लेकिन इसमें बहुत सारे कलर आते हैं। ये वाइट है और ये पिंक कलर है। bougainvillea भी दोस्तों नॉर्मल देसी वाले पचास रुपये में मिल जाते हैं और थाई वाले bougainvillea दो सौ रुपये तक में मिलते हैं, तो आप इसको भी ऐड कर सकते हैं।
hibiscus का भी फ्लावरिंग का टाइम यही है दोस्तों। इस समय आपको अलग अलग कलर के hibiscus मिल जाएंगे। ये हाइब्रिड वाले हैं जो पॉट में लग जाते हैं, तो ये दो सौ रुपये तक के मिलते हैं। इनका साइज़ भी बड़ा होता है और कलर भी इसमें बहुत ज़्यादा मिलते हैं। तो हाइब्रिड वाला hibiscus इस समय सबसे अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो आप हाइब्रिड hibiscus को भी इस समय ले सकते हैं। इसमें एक कलर ये देखिए, ये येलो वाला कलर भी खिल रहा है। पॉट के लिए आप हाइब्रिड hibiscus ही लें। और अगर आपको ज़मीन में लगाने हैं तो ये देसी वाले hibiscus हैं, ये बहुत ही आराम से पचास रुपये में मिल जाते हैं और बरसात के टाइम पे ये कटिंग से प्रोपेगेट भी हो जाते हैं। देसी hibiscus में भी बहुत सारे कलर आते हैं। अभी यहाँ पे ये पिंक ही खिला हुआ है, तो hibiscus को भी आप इस टाइम अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। दोस्तों ये आज के वीडियो का लास्ट प्लांट है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने जानने वालों के साथ भी शेयर कर दें। ये गुलाब का पौधा है, गुलाब का सीज़न अब चला गया है, लेकिन गुलाब एक परमानेंट पौधा है, तो आप अभी इसको इसके कलर के हिसाब से ख़रीद सकते हैं और नेक्स्ट सीज़न में इससे फ्लावरिंग ले सकते हैं। इस समय काफ़ी सस्ते रेट में मिल जाता है, नॉर्मली दो सौ तक का भी गुलाब मिलता है, पर इस समय जब इसका सीज़न ख़त्म हो रहा है तो ये आपको पचास रुपये साठ रुपये का भी गुलाब आराम से nursery में मिल जाएगा। तो ये सीज़न भी काफ़ी अच्छा है गुलाब को ख़रीदने के लिए, तो आप इसे इस समय ऐड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को हैप्पी gardening. बाय दोस्तों, thanks for watching.